प्रस्ण करमांग 12 है यदि कोष्टक के अंदर एकसा का 4 गात प्लस एक अपान एकसा का 3 गात कोष्टक बन उसके उपपर में गात कितना है 15 है कि प्रसार में आरवा पद एकसा का 4 गात रखता है तो आर का मान ग्याद कीजिए तो चलो इस प्रस्ण को हल करेंगे और इसमें क्या निकालेंगे आर का मान निकालेंगे ना तो जैसे हमने बाकी प्रस्ण को बनाया सेम तुसें वैसा ही इसका भी हल होगा बहुत सरल प्रस्ण है चलो इसको मैं बना के बता देता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया होगा लगातार प्रस्न बनाते आ रहे हैं तो देखो सबसे पहले क्या करेंगे x के मान को रखेंगे ना x हमने किसको माना x का जो 4 घात है उसको माना ठीक है तो ये x के 4 घात को हमने x मान लिया ठीक है फिर y किसे मानेंगे Y जश्ट उसके पीछे में है न तो एक अपान X का जो तीन घात है इसे हम क्या मानेंगे Y मानेंगे और N किसे मानेंगे जो घात होता है उसे हमें क्या मानना होता है N मानना है तो घात कितना है 15 तो घात को हमने मान लिया N मान लिया ठीक है अब यहाँ पर हम लिखेंगे दिया गया है आर्वापद है ना आर्वापद का मान निकालने मतलब आर्वापद दिया हुआ है तो आर्वापद x का 4 घाद आर्वा पद x का 4 घाद रखता है ठीक है तो ये क्या है दिया हुआ है प्रस्न में दिया हुआ था तो दिया गया है आर्वा पद x का 4 घाद रखता है अब हम यहाँ पे सूतर लिखेंगे ठीक है तो सूतर को हम क्या लिखते हैं हम जानते हैं हम जानते है सूतर क्या है हम जानते हैं तो जो सूतर है उसे हमें लिखना होगा तो सूतर है t r plus 1 यही है ना सूतर t r plus 1 बराबर in फिर c फिर यहाँ पे r x n minus r फिर y r यह क्या है सूतर है ठीक है तो सूतर हो गया अब क्या करेंगे देखो यहाँ पे जो हमने x को माना है x को क्या माना है मतलब यह जो x के 4 घात है इसको हमने x माना है तो यहाँ पे जो x है उसके जगह में क्या आ जाएगा x का 4 घात आ जाएगा y के जगह में क्या रखेंगे y के जगह में 1 अपान x का 3 घात रखेंगे यहाँ पे आ जा जाएगा और n के जगह पे क्या रखेंगे 15 तो n कहाँ पे यहाँ पे तो सुत्र में सभी मानों को रखते जाएंगे तो चलो रखते चलते हैं तो यह हो गया t और किसके लिए प्रसार कर रहे हैं आर्वा पत के लिए ना तो आर्वा पत के लिए प्रसार कर रहे हैं तो टी आर प्लस एक पहले से है और आर्वा पत मतलब यहां पे माइनस एक हो जाएगा ठीक है आर्वा पत के लिए कर रहे हैं तो क्या होगा एक घट जाता है ना हमेशा क्या होता है जब हम किसी पत के रखेंगे इन के जगह में यह इन के जगह में पंदरा सी यहां भी क्या होगा आर है तो आर माइनस वन एक घटाएंगे यहां भी एक आगया यहां भी एक आगया ना फिर यहां पर एकस है एकस के जगह पर क्या रखेंगे एकस के चार धात रखेंगे तो यह रहा एकस के चार टक में लिखेंगे न क्योंकि यहाँ पर माइनस दिया, प्लास में रहता तो कोश टक में लिखने की आओ सकता नहीं था, फिर यहाँ पर Y के जगाब में, एक अपान X का तीन घाद रखेंगे, और यहाँ पर R है, तो R को क्या लिखेंगे, R माइनस एक हना, देखो यहाँ भी माइनस एक किया है, यहाँ भी हमने माइनस एक किया, यहाँ भी माइनस एक हना, R यहाँ पर है, वहाँ पर माइनस एक, माइनस एक सब के साथ लगा हुआ ह हमेशा एक घट के हम क्या करते हैं प्रसार करते हैं यह बात आपको याद रखना है यहां तक आपको समझ में आया चलो आगे हल करते हैं अब यहां पर देखो t यह और यह एक एक कडिया बचा क्या सिर्फ r बचा फिर यहाँ पे कितना है 15 है तो यह 15 और फिर CR-1 ठीक है तो यह हमें पुरा लिखना है फिर यहाँ पे X देखो यह X पहले लिख लेते हैं जैसा वैसा फिर 15 को लिख लेते हैं फिर यह माइनस को अंदर गुड़ा करते हैं तो यह माइनस है यह प्लस तो माइनस होगा यह माइनस माइनस गुड़ा हो कि क्या हो जाएगा प्लस तो यह प्लस एक हो गया फिर ये रहा एक और ये x का तीन घात है ना तो x का तीन घात और यहाँ पे जो r है ना ये r-1 तो ये जो है ये घात किसका है इसका भी घात है देखो ये पुरे का घात है मतलब दोनों का घात है तो r-1 और यहाँ भी r-1 इस तरीके से हम इसे लिखेंगे फिर T R बराबर 15 C R माइनस 1 अब ये जो है न चार जो है ये बाहर चला जाएगा तिन सब के साथ क्या होगा गुड़ा होगा सब के साथ क्या हो जाएगा गुड़ा तो यहाँ पे सिर्फ X बस को लिखना है हमें और फिर ये गुड़ा हो जाएगा 15 चोग कितना होता है 15 और 4 गुड़ा हो जाएगा न तो 15 चोग कितना होता है 60 तो यहाँ पे हो जाएगा 60 तो यह रहा 60 ठीक है फिर माइनस 4 R हाना ये हो गया 4 R हो गया ठीक और ये कितना हो जाएगा प्लस 4 यह रहा प्लस 4 यहाँ तक आप minus 1 भाई एक के उपर कोई भी घात हो आना घात कुछ भी हो मान तो एक ही आएगा तो उपर का मान एक कए एक रहेगा लेकिन नीचे वाला जो x तो घात 3 है तीम को अगर हम इसके साथ मतलब इसको बहार निकाल लेदें कोटक से तो इसके साथ क्या होगा इसके साथ गुड़ा हो जाएगा तो यह X 3R और माइनस कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा यहां तक आपको समझ में आया फिर T R बराबर 15 C R माइनस 1 फिर इन्टू फिर X देखो यह 60 और 4 कितना होगे 64 64 माइनस 4R 64 माइनस क्या हो जाएगा 4R हो जाएगा अब यह जो नीचे में मान दिया है नीचे में यह जो X दिया है और इसका घाद दिया है इसको मुझे उपर ले जाना है उपर ले जाएगे क्या हो जाएगा जो घाद के उपर जो चीन है ना प्लस और माइनस का वो चीन क्या हो जाएगा चेंज हो जाएगा तो ये आ गया उपपर आ गया और जैसी ये उपपर आया तो ये जो प्लस में था वो क्या हो गया माइनस में हो जाएगा और जो माइनस में था वो किस में हो जाएगा प्लस में हो जाएगा ठीक है ये प्रक्र आंक वाला प्रफिय आपको पता है ना जब दो मान सेम हो और गुड़ा में हो तो घात क्या होते हैं भई घात जूड़ आते हैं आपको यह पता होगा ना तो यहां पर क्या करेंगे घात को क्या करेंगे जोड़ेंगे तो घात को जोड़ते हैं तो यह एक्स को एक बार लगत में दोनों माइनस माइनस में तो यह हो जाएगा माइनस साथ आर हो जाएगा इतना ही होगा माइनस साथ आर हो जाएगा अब इस प्रस्ण में हमें करना क्या है आरवा पद एकस के घात चार का है ना रखता है कह रहा है तो इसका मतलब क्या है कि एकस के चार घात के लिए हमें क्या करना है मतलब x के 4 घात रखके हमें हरकर मतलब x के लिए प्रसार करना है समझ में आ गया तो यहाँ पर आपको लिखना होगा यह पद x4 मतलब x4 घात रखता है रखता है यदी तो अब हम क्या करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ हम लेंगे किसको इसको लेंगे ठीक है इसको और यह एकस की चार घात को तो देखो थोड़ा समझो हो है ना मैं अभी आपको बताता हूँ देखो यह हो गया एकस समझना ना सौट सट माइनस सातार को मैंने लिया इसके बराबर में एकस की चार घात रखता है कह रहा है तो रखता है कह रहा है मतलब यहां पर हम लेंगे अब देखो यहां भी एकस यहां भी एकस और दोनों बराबर की इस पार एक साइड और दूसरे साइड है मतलब तूलना कर रहे हैं तो भहिया direct हटा देना है आपको किसको अटा देना है x को हटा देना है अब बचा क्या इसके घाथ तो सिर्फ घाथ बसको लिखा जाता है तो घाथ कितना है 64-7 यह आर है x नहीं है 64-7 र बराबर 4 यह होगा न फिर यह 64 इसको इस ले जाएंगे, तो क्या हो जाएगा? यहाँ पे मैं गल्दी कर दिया हूँ, देखो, यहाँ पे 64 लिखे रहाओ ना, suncit लिखो, यह भी suncit ही है, और यह भीọnša FAR ऑनी हो. ठीक है, यह जो 4 है, यह इस जाएगा, ठीक है? तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा और ये साथ इस सेड़ आके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा ठीक है इसे हम पक्छानतर प्रदरिया कहते हैं घटाएंगे घटाएंगे कितना होगा भई तीर साथ है ना तो ये आगिया तीर साथ और ये रहा साथ ठीक है, इसको अब हम आगे में लिख लेते हैं, तो ये आर को मैंने आगे कर दिया, और ये 63 बटा 7, ऐसे ही होगा, अब क्या करने वाले हैं, भाग करने वाले हैं, तो भाग कर दो, तो ये हो जाएगा, आर बराबर, ये 9 बार में कट गया, 7 एकम, 7 निया, 63, तो 9 आ गया, और आरवा पद, मतलब यही मान हमें क्या करना था, निकालना था, यही इस प्रश्ण का उत्तर है, तो देख लो, इस तरीके से प्रश्ण को हल करना है, जितना सरल हो सके, उतना सरल तरीके से मैंने हल करके बता दिया, टिक, आपको समाझ में आया होगा, चलो, अगला सबसे सबसे पहले हम यहां पर लिख लेते हैं एक सेकंड पहले यहां पे लिख लिख लो दीया है दिया है x का वर्ग प्लस lambda अपान x और इसका घात कितना है 5 यही दिया हुआ था ठीक इसे हमने लिख लिया अब इसको हमें क्या मानना है x मानना है और इसको हमें क्या मानना है y मानना है तो यहाँ x बराबर x का वर्ग y बराबर lambda अपान x और n बराबर कितना है पाँच हाना तो एन बराबर हमने क्या माना पाँच ठीक तो पाँच को हमने एन माल लिया अब यहाँ पे लिखेंगे माना एक्स का वर्ग प्लस लेम्डा अपान एक्स हाना प्रसार वाला लिखेंगे के प्रसार में एक्स आर्वा पद में प्राप्ट होता है यह समझ में आ रहा है ये मैं मान रहा हूँ, ठीक है, मान रहा हूँ, किसके लिए मान रहा हूँ, ये जो प्रस्न हमारा है, प्रस्न क्या है, एकस का दो घास प्लस लेमडा पान, एकस इसका घास कितना है, पांच है, कि प्रसार में एकस, है न, एकस आर्वा पद में प्राप्त होता है, ठीक है, तो x जो है आर्वापज में ब्राप्थ होता है ये हम प्रस्न के लिए मान रहे हैं ठीक अब सूतर लिख देते हैं तो सूतर को लिखते हैं तो क्या यही सूतर है अब क्या करेंगे ये जो मान है इसको यहाँ पे रखते जाएंगे तो ये हो गया T R बराबर ये R प्लस 1 R कहां से आया पदा चला चलो पूरा लिख देते हो R प्लस 1 फिर माईना से 1 ऐसी करेंगे तभी तो पदा चलेगा न पूरा पूरा मैहल कर रहा हूँ फिर यहाँ पे N, N के जगा में कितना रखेंगे N के जगा पे देखो N के यहाँ पे यहाँ पे तो 5 रख देते हैं ठीक है C, R यहाँ पे कितना है? R दिया हुआ है तो ये R फिर ये X ठीक है, N के जगा में फिर कितना रखेंगे? नहीं नहीं यहाँ पे X कमान रख देते हैं, X का 2 घात है X के 2 घात फिर यहाँ पे एन, एन के जहाँ में 5 और फिर आर रखेंगे, ठीक है, यहाँ पे हम प्रसार जो है, आरवा पत के लिए नहीं कर रहे हैं, ठीक है, आरवे प्रसार में प्राप्त होता है कह रहे हैं, यह भी बात याद रखना, ठीक है, प्रसार आरवा पत के लिए नहीं कर र आभएन पत्त के लिए आप प्रसार करो क्या अना वाह के साथ कोई भी बी चेंजेश नहीं होना है यहां तक आप आपको समझ में आगे होगा ठीक आगे बढ़ते हैं अब यह जो y है इसके हमें महां रख देते हैं लेम्डा पान x लेम्डा पान x और इसका घाथ क्या है आर है तो यह हो गया t r पराबर यहां पे आगया 5 c r यह जो 2 है इसको बहार ले जाते हैं तो पता है प्रक्रिया क्या होगा पान दुनी यह 10 हो गया फिर माइनस 2 r हो जाएगा यह r जो है इन दोनों को गुड़ा कर रहा है मतलब दोनों के साथ है न तो यह लेम्डा r अलग कर देते हैं और यह x r यह भी अलग-अलग हो गया तो यह हो गया tr बराबर 5cr और यह हो गया x 10-2r अब यह जो x r है इसको पर ले जाते हैं तो आपको पता है क्या होगा प्लस है तो माइनस माइनस है तो प्लस हो जाएगा तो ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा और उपर में पहले से लेमडा है ना तो लेमडा आर को इस तरीके से क्या करेंगे लिख देंगे ठीक अब देखो दोनों एक्स ये ये दोनों एक ही है मतलब एक्स ही है और दोनों गुड़ा के form में है, तब इसके लिए, क्या होगा भई, तब इसके लिए इसे एक बार लिखेंगे, और घात घात क्या हो जाता है, जूड जाता है न, तो यह 10 जैसा है, वैसा रहेगा, यह------------ मैंनस में है तो 3R हो जाएगा फिर लेंडा R ठीक यहां तक आपको समझ में आया ठीक अब मैं यहां पे क्या करने वाला हूँ X के लिए प्रसार करने वाला हो ना मतलब यहां पे यह बद क्या है X रखता है तो सिर्प X वाले बस को लेना है और किसी को नहीं लेना है तो यहां भी x, यहां भी x, क्या हो जाएगा, कड़ जाएगा, तो सिर्फ हमारे पास बचे क्या है, घात वाला मान, तो घात वाला मान क्या है, 10-3R है, और यहां भी इसके घात में कितना है, एक है, तो यह हो जाएगा, इस साइड आके, 10-1, और यह r उस साइड आके, 3R हो जाएगा, ठीके, थोड़ा सा है, तो यहां बगल में कर देता हूँ, तो यह 3R को मैं यहां पे ले लेता हूँ, और 10 में घटाव कितना आएगा, 9 आएगा, पिर r बराबर, यह 9, और यह 3 को, 3 जो है, ठीक है, अभी आगे और है ना, प्रस्न में 270 भी दिया हुआ था, तो उसके लिए भी तो हल करेंगे ना, तो गुडांग नहीं हम, गुडांग पद्धती हल करेंगे अब, ठीक है, तो अब गुडांग पद्धती से हल करते हैं, तो यहां पे अब हमें क्या करना है, लिखन 707 दिया हुआ था तो अब क्या करें गुडान के लिए प्रसार करने के लिए नहीं कहा था इसमें लेम्डा का मान निकालने के लिए का है तो लेम्डा का मान भी नहीं निकला है अभी सिर्फ आर का मान निकला है आर का मान निकलने के बाद अब क्या करें लेम्डा का मान निका तो देखो यहां पर यह वाला भी हमने ले लिया तो इसको आपको उठाना है तो यहां पर लिखो 5 सी आर इंटू लेम्डा और लेम्डा कमान कितना है आर कमान कितना है देखो आर कमान कितना है तीना है ना तो यहाँ पर लेम्डा है मतलब लेम्डा और यहाँ पर आर है तो आर के जगा पर कितना रखेंगे तीन रखेंगे तो यहीं पर मैं रख देता हूँ ठीक है, तीन आ गया, अब ये 270 को लिखेंगे, ये रहा 270, ठीक है, 270 जैसे X का गुडांग क्या है, 270 है, ठीक है, तो यहाँ पे ये जो X हमने रखा था था ना, तो X के जगहा पे कितना रखने के लिगा है, ये वही X है, ये वही X है, इसी X क के जगा पहे कितना रखने के लिगा है 270。 तो हम ने कितना रख दिया 270 जो परस्म में कहा है वही हम कर रहे हैं न इसके बार आगे हखल करते हैं. तो देखो ये हो जाएगा 5 फैक्टोरियल ठीक है ये कितना हो जाएगा पांच फैक्टोरियल हो जाएगा और ये एक मेंट यहां भी तीन आएगा आर के जहां में यहां भी तीन आएगा ठीक है फिर ये तीन फैक्टोरियल तीन फैक्टोरियल और इसको घटाएंगे पांच में तीन तो कितना हो जाएग फिर लेम्डा के तीन घात को आगे मेरे लिख लेते हैं जैसा है वैसा यही पर आगे रख लेते हैं ठीक है इसके बाद ये पांच वाले को हम प्रसार कर लेते हैं पांच गुड़ी चार गुड़ी तीन फैक्टोरियल तक के कर लेते हैं और ये तीन फैक्टोरियल और ये दो गुड़ी तेख है ना इस तरीके से तो यह 3 फैक्टोरियल 3 फैक्टोरियल कड़ गया दो एका दो दुनी भी यह भी कड़ गया अब यहां पे कितना है 270 है तो यह लेम्डा का तीन घात और यह कितना है 10 तो 10 को मैं क्या करूंगा यह जो 5 दुनी 10 है यह 270 को भाग करेगा तो बाहर में मतलब इसको दूसरे साइट में ले जाकर इस तरीके से कर देते हैं 1010 कड़ गया तो लेम्डा का 3 घात है ना देखो लेम्डा का 3 घात और 27 जो है तीन का 3 घात होता है कि नहीं होता है हा ना तीन का 3 घात होता है तो तीन का 3 घात हो देखो यह घात और यह घात सेम सेम है घात और घात तीन तीन घात है ये और ये सेम होने कारण कड़ गया तो लेमडा बराबर नीचे में क्या बचा तीन ठीक है इसको बगल में कर देता हूं तो लेमडा बराबर तीन आया यही क्या है इस प्रश्न का उत्तर है तो देखो इस तरीके से आपका तेरवा चाहरा दिया है कि प्रसार में दो आर प्लस चारवे और आर माइनस दो वह ये पद है मतलब पदों के गुडांग बराबर हो तो आर के मान ग्याद कीजिए तो आर का मान यहां भी निकालने इक लिका है ना तो चलो हल करते हैं तो यहां पर सबसे पहले हम लिखेंगे हम जानत हैं ठीक है हम जानते हैं कि प्रस्न क्या दिया हुआ था उस प्रस्न में पहले जो दिया है उसको हम लिख लेते हैं ठीक है तो हम जानते हैं एक प्लस एक्स दिया हुआ था और यहां पर दिया हुआ था अठारा अठारा जगा में घार जो अठारा है उसको हम एन रखेंगे तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया एन रग दिया ना फिर के प्रसार के प्रसार के आरवे पद का गुडांग पद का गुडांग ठीक है आरवे पद का गुडांग कर रहे हैं तो गुडांग कितना होगा देखो ये जो है पुरा का पुरा अगर सुत्र से हम करें तो देखो T क्या रहता है TR सीध मैं R लिख देता हूँ TR हाना फिर N C यही रहता है फिर R-1 रहेगा ठीक है R-1 इस तरीके से रहेगा तो ये क्या है ये आ जाएगा हमारे पास तो इस प्रकार से ये होगा इसके बाद जो दूसरा है प्रस्नम ही दिया हुए ना उसके लिए करते हैं तो 2R इसलिए 2R प्लस 4 वे पद का गुडांग 4 वे पद का गुडांग 1 प्लस X 18 घात कितना था 18 हाना के प्रसार के प्रसार में ठीक है के प्रसार में तो यहां भी क्या करेंगे 18 घात है ना 18 हो गया और C 2R देखो ये जो 2R है ना इसको लिखेंगे 2R और ये प्लस 4 फिर माइनस 1 यहां भी हमने वैसे ही किया है ध्यान देना ठीक है हमने यहां भी वैसा ही किया है ठीक यहां भी उपर वाले में भी यह X को हमें नहीं लिखना है देखो यहां पर मैंने कहीं पर भी X लिखा है क्या नहीं लिखा है ना तो यही चीज़ आपको ध्यान देना है ठीक अथ यह हो जाएगा और ये आगे बढ़के क्या होगा ये 18 C ये 2 R और ये घटाएंगे कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा ना अब एक और मान बचा है उसके लिए भी कर देते हैं कौन सा बचा हुआ है और R-2 R-2 2 V पद ठीक है ये हो गया 2 V पद का गुडांग ठीक है गुडांग 1 प्लस यहाँ पे X का घात यहाँ भी कितना है 18 के प्रशार में ठीक है के प्रशार में के प्रशार में बराबर 18 ठीक है C अब यह जो मान ने पुरा लिखना है मुझे R-2 और फिर यहाँ पे मैनस एक तो यह हो गया 18 C R और यह मैनस 3 यह दोनों मैनस में है तो क्या हो जाएगा मैनस 3 हा जाएगा तो यह इसके लिए क्या हो गया प्रसार हो गया ठीक यह हमारा पहला समीकन और यह हमारा क्या हो जाएगा दूसरा समीकन हो जाएगा ठीक है दो समीकन है अब क्या करेंगे इनके जो गुडांग है वो बराबर है कहेंगे क्या बताएगे बराबर तो दोनों के गुडांग जो है वो बराबर बताएंगे तो तुलना करेंगे तो ये 18C2R3 और ये 18CR-3 इस तरीके से क्या करेंगे दोनों को बराबर बताएंगे ठीक है अब ध्यान दो ठीक है अब यहाँ पे ध्यान देना 18C 18C ठीक है तो यह जो पूरा मान है एक जैसा है, ठीक है, यह दोनों मान एक जैसा है, यहाँ भी क्या है, एक जैसा है, तो यहाँ पे एक सुत्र लागू होता है, ठीक है, एक नियम लागू होता है, तो यहाँ पे मैं बता देता हूं, चुकी, यहाँ पे कौन से लियम लागू होगा, अ N-C और S हो जाएगा, ठीक है? आगे मैं बताता हूँ न, होगा क्या इसका मतलब. तो ये N-C-R या N-C-S इस तरीके से दिया है, तो इसका मतलब है कि ये जो, देखो, दोनों मान अलग अलग है, ये मान कहाँ पर है? प्र데ज़त तो हमें क्या करना है इन दोनों कंडिशनों का उप्योंग करना है इस प्रसम को हल्ड करने के लिए समझ में आ गया समझ में आया ना यहां पे गहात अठारा यहां भी गहात अठारा मतलब यह यह उपर मैं है गहात यहां 2 करते हैं ठीक है उसको उपर में लिए तोhos पर नहीं तो यह यह 18 अभी 18 यहां पे 18 है मतलब यहां पे 8 अन इहका यह और 15 सी 12α में यह पूरा मान R के बराबर है और यह पूरा मान S के बराबर है तो अगर ऐसी सिती होता है तो एक कंडिशन क्या लाग होगा कि R बराबर S लिखना है सिर्फ R बराबर S मतलब यह नीचे के मान और इन दोनों को बराबर में लिखना है अब दूसरा क्या होगा दूसरा होगा और घात को बराबर में निखा जाएगा तो दोनों को हमें यहां पर उब्योग में लाना है चलो पहले बारे को पहले लाते हैं ठीक है तो दोनों को बराबर में रखेंगे तो यह 2R प्लस 3 ठीक है इसके बराबर में है R मैनस 3 तो यह आर इस से डाके क्या हो जाएगा दो आर माइनस तीन और ये और ये ठीक है पहले से यहाँ पर माइनस तीन है यह इस से डाके माइनस हो जाएगा तो यह आर यहाँ पर यहाँ से आ रहा है ना यहाँ से तीन गया ठीक है अदला बंदी कर रहे है तो यह हो गया R पराबर यह माइनस है अब यहां पर देखो माइनस में मान आ रहा है माइनस में मान आ रहा है इसलिए यह क्या होगा संभाव नहीं है तो यहां पर लिख दोगे संभाव नहीं है ठीक है माइनस में अगर कोई मान प्राप्त होता है तो संभाव नहीं है लिखत हो गया तो यहाँ यहां पर बाबर स्थानक हो ना सब्सक्राइं थे और यहां पिंदाने के लिखात और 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 कमान भी मैंने इस प्रस्ण में निकाल दिया प्रस्ण गर्मांग 15 है दर्साइए कि कुष्टक के अंदर 1 प्लस X दिया हुए इसका घात है N प्लस 1 के प्रसार में R प्लस 1 पद का गुडांक कुष्टक के अंदर 1 प्लस X और इसका घात N दिया है कि प्रसार में R वे औ अपर एक वे पदों के गुडांको के योगफल के भराबर होता है देखो यह प्रस्ण कैसे बनेगा बहुत आसान प्रश्चन है एक में क्या करूंगा ? एक प्लस एक से लिए क्या करूंगा ? प्रसार वालन लेँगा ना ? तो आर प्लस वेव पद वालन है ये पूरा मैं लिखूंगा ठीक ? ऐसे मैं आपको अब ही बताता हूं देखो यहां पे हम लिख लेते हैं मैं हल लिखता नहीं हूँ लेकिन आपको हर में हल लिखना है ठीक है हल या अंग्रेजी में लिखता हो तो solution या solve लिखना है एक प्लस x n प्लस एक ठीक है के प्रसार में r प्लस 1 यह पूरा प्रस्न में दिया हुआ ठीक है पद का गुड़ांग लिखना है ठीक है गुड़ांग तो यह क्या है r प्लस 1 है न और यहाँ पे घात क्या है n प्लस 1 दिया हो तो direct लिख दो n प्लस 1 c फिर यह हो जाएगा r प्लस 1 हो जाएगा ठीक है यह पूरा लिखना है इसके बाद तो r प्लस एक और यहाँ पे क्या लिखना है माइनस एक करना है ठीक, आगे हल करोगी से तो एन प्लस एक सी, आर बस होगा यह दोनों कड़ गया, ठीक है तो क्या प्राप्त हुआ हमें, यह प्राप्त हुआ ठीक है, जब हमने इसका प्रसार किया है तो हमें कॉन समान प्राप्त हुआ है अब आगे ठीख है और अब क्या करें एक प्लस एक्स अब यहा sleeping एक को हटा देंगे ठीक है इन भस को लोंगे ठीक है दो इन के रिखन के ब्रसार में यहां भी क्या होगा जब एकुण इखड जाएगा तो मतलब आर बस सबस्ता और इसका घाद क्या हो जाएगा यही है एक गाद के प्रसार में R प्लस एक वे पद, पुरा प्रस्ण में R प्लस एक वे पद दिया हुआ है न, इसलिए ये हमें लेना होगा, पद का गुड़ांग, ठीक है, इस तरीके से आपको लेना ही है, फिर N, C, R-1, और एक हो जाएगा, N, C, R, बस, देखो, यहाँ पर जो है न, यहाँ पर एक के लिए जैसे N यहाँ पर घात में दिया हो न, घात में क्या दिया है, N दिया हुआ है, तो थोड़ा सा ध्यान दो, ये दोनों अलग-अलग कर लेते हैं, ठीक है, ये पहले हमने किय इसके लिए हमने पहले प्रसार किया, तो इसके लिए पहले प्रसार करेंगे, तो क्या हो जाएगा, घात क्या N, फिर C, ठीक है, और R-1, मैंने बताया था न, सिर्फ R-1 के लिए करोगे, तो क्या हो गए, एक घट के रखते हैं, घटा के लिखा जाता है, घटा के हैं यहां पर प्लस लगा है यह इसके लिये है ठीक है फिर यह क्या हो जाए कि यह पूरा n c और यह r plus 1 r plus 1 है तो भाई है यह r plus 1 और minus 1 तो रहे गई ना पहले से था ठीक है ठीक है तो पहले से था देख दोनों की आगे बढ़ाते चलेंगे अब इसको factorial के रूप में लिखो तोачеयों 5 फिर यह s1 तरीके से लिखेंगे यह factorial ठीक फिर प्लस इसको लिखेंगे N फिर यहां पर R है मतलब R factorial और फिर इन दोनों को घटाएंगे तो N minus R factorial यह हो जाएगा फिर यह N factorial ठीक है यह क्या हो जाएगा N factorial हो जाएगा यह R minus 1 जैसा है वैसा रहने देते हैं तो यह R minus 1 ये जो है ये क्या हो जाएगा यह हो जायगा एक हो जाएगा A M-R ये नimificación करते हैं इसके बाद अगला झांगा यह ओग66 ठीक है, देखो, factorial कहां पर लगए, यहां पर पीछे में, ठीक है, तो ये जो है ना, इसके एक पीछे विस्तार ये होगा, फिर plus, फिर उपर में n factorial, इस r का विस्तार करेंगे, तो क्या होगा, r, और ये r-1, है ना, तो ये r-1 factorial तक के जाएगा, और ये जैसा है वैसा लिख ल है ना, तो r-1 factorial common लिख लिए, n-r factorial भी common है, और जो common नहीं है, उसको हम क्या करेंगे, कोश्टा के अंदर लिखेंगे, तो देखो, ये हो गया, n-r plus 1, ये जो है common नहीं है, तो अलग लिख लिख लेते हैं ना, और यहां पर देखो, ये भी अकेला है, common मतलब अकेला, ठीक ह हो, और common जो नहीं है, वो अकेला वाला है, तो ये अकेला मान है, देखो, ये दोनों में था, इसमें भी इसमें भी था, तो ये बाहर आ गया, जो नहीं था, वो कोश्टा के अंदर में, ठीक, common मान को हमने बाहर निकाल लिया, तो n factorial, r-1 factorial, n-r factorial, अब इसको हल कर लेते हैं, तो इस r को हम गुड़ा करेंगे, तो ये r यहाँ पर आ जाएगा, और फिर इसका यहाँ पर गुड़ा करेंगे, n-r plus 1 हो जाएगा, ठीक है, इन दोनों को साथ में गुड़ा कर देते हैं, तो साथ में गुड़ा करेंगे, तो ये हो जाए, n-r plus 1 और ये रहा r, तो यहाँ पे ये और ये क्या हो गया? कड़ गया ठीक है ये दोनो कड़ गये यहां पे बचा क्या? n ब्लस एक बचा तो यहां पे बचा ये पूरा मन सेम टू सेम उतारते आएंगे r-1 factorial n-r factorial यहां पे n प्लस एक और ये हो जाएगा n-r प्लस एक और ये रहा r तो ये हो गया n देखो अगर हम एक साथ में लिखेंगे न इन फैक्टोरियल और n प्लस 1 अगर इन दोनों को जोड़ेंगे तो जोड़ेंगे तो यह लिए प्लस न प्लस एक फैक्टोरियल बन जाएंगा ठीक है यह जो विस्तार रूफ है इसके आगे का ये चेप है n के यहां पर देखो यह और इसको हम एक सांस लेते हैं फिर से ठीक है यह वाला मान इसको और यह आर को हम सात में ले लेते हैं तो क्या होगा यह ए हो पूला समय को अब इसको भी हम साथ में ले लेते हैं, इन दोनों को ठीक है। मैं साथ में लिؤैएं किया हो जायगा साथ में लिए तो यह हो जाएगा equals minus our और एक अधो हो जायागा ठीक है। यह हमने साथ में ले लिए है। अब इसी को और कैसे लिख सकते हैं तो ये इन प्लस एक है मतलब ये इन प्लस एक घात हो जाएगा किसका सी का ठीक है समझ में आ रहा है ना इन प्लस एक घात किसका है मतलब घात नहीं कहते हैं ये उसको उपर में लगा है बगल में लगा है घात मतलब बार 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 एक ठीक, क्या रहेगा? आरबस रहेगा और यही क्या है? हमें सीध करके लाना था तो सीध हुआ लिको तो इस तरीके से प्रस्न को बनाया जाता है इसमें दो प्रस्न को मैं जल्दी आपको बता दूंगा